नमस्कार, मेरे YouTube channel core Gyan में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे जो केंद्रीय विद्यालय के तरफ से जो वैकेंसी निकली है Non Teaching का, जिसमें कि जैसे कि अलग अलग पोस्ट हैं वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसमें सबसे पहले बात करें कि जो वैकेंसी निकली है वो नवोदय विद्यालय है समिति के तरफ से, NVS जिसे बोलते हैं, Non Teaching Recruitment का। इसमें लगभग तेरह सौ सतहत्तर पोस्ट हैं, लगभग वन थ्री डबल सेवन है। इसमें सबसे बड़ी बात है कि जो वैकेंसी है बल्क मात्रा में निकला है। आपको बता दें कि सबसे इम्पोर्टेंट है जो डेट्स हैं वो सबसे आप अप्लाई कब से कर सकते हैं, 22 मार्च 2023 से अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट अप्लाई करने की जो तारीख है वो 30/4/2023, मतलब मार्च के लास्ट डेट तक, महीने के अंत तक आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें अब जो लास्ट डेट है पेमेंट का वो भी आपको 30 मार्च 2024 तक का ही रखा गया है। करेक्शन डेट है, करेक्शन डेट मतलब यदि आपने एप्लीकेशन फिलअप करने के समय कुछ आप गलतियाँ कर चुके हैं और उसको update कराना चाहते हैं, चेंज करना चाहते हैं, तो उसके लिए 2 से 4 मई का आपके विंडो ओपन हो जाएंगे ताकि आप उसको चेंज कर सकते हैं। Exam डेट अभी वेरीफाई मतलब पब्लिश्ड नहीं हुआ है, फिक्स्ड नहीं हुआ है। तो ऐसा बेसिकली होता है कि Exam डेट आपको एक वीक पहले मालूम चल जाता है, एक वीक मतलब पहले आपको एडमिट कार्ड आ जाता है Exam से पहले। अप्लीकेशन फ़ीस की बात करें सबसे पहले तो अप्लीकेशन फ़ीस है जो फीमेल स्टाफ के लिए है पंद्रह सौ रुपये रखा गया है। For all other staff post हैं जो उनको उनके लिए हज़ार रुपये रखा गया है। S T S C P H candidate के लिए पाँच सौ रुपये रखा गया है, जिसमें आप यदि पेमेंट करना चाहते हैं तो इसको यू पी आई से भी पेमेंट कर सकते हैं, online net banking और क्रेडिट डेबिट कार्ड से भी पेमेंट कर सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं सबसे पहले इम्पोर्टेंट टॉपिक पे कि जो कौन सा पोस्ट है और क्या-क्या क्वालिफिकेशन है और कितने पोस्ट की वैकेंसी अवेलेबल है इसमें। तो सबसे पहले बात कर रहे हैं कि फीमेल स्टाफ नर्स, जो फीमेल स्टाफ नर्स हैं टोटल 121 पोस्ट आए हुए हैं, जिसके लिए जो वैकेंसी के लिए जो क्वालिफिकेशन मांगा गया है, Eligibility है bachelor degree in nursing with register as a nurse with any state nursing council. तो आपको सबसे पहले तो है कि डिग्री बैचलर डिग्री होना चाहिए नर्सिंग में, और आपका जो है एनी स्टेट्स नर्सिंग काउंसिल के तरफ से आपके पास रजिस्टर होना चाहिए। एज लिमिट है जो 35 साल तक आप अप्लाई कर सकते हैं। यदि उम्र आपके 35 साल हो चुकी है या उससे पहले कम है तो अप्लाई कर सकते हैं। वही बात करें असिस्टेंट सेक्शन जो ऑफिसर हैं, ए एस ओ जिसे बोलते हैं, जिसमें 5 वैकेंसी रखी गई है, नंबर ऑफ पोस्ट 5 है, जिसमें क्वालिफिकेशन Eligibility क्राइटेरिया है, जो क्वालिफिकेशन आपकी जो योग्यता है वो मांगा गया है bachelor degree in any stream any recognised university, मतलब कि आपका ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है इसमें। उसके अलावा 3 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको, और आपकी उम्र जो है वो 23 से तैंतीस साल की उम्र के बीच होना चाहिए।
अगली पोस्ट है ऑडिट असिस्टेंट का, जिसमें बारह जो पोस्ट है, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है। इसमें भी बैचलर डिग्री इन कॉमर्स और इन एनी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी, कहीं से भी आप पास किए हो, उसमें कोई स्पेसिफिक यूनिवर्सिटी का नाम नहीं इसमें, ऑल ओवर इंडिया में कहीं से भी पास कर रहे हैं, बट आपके आप जो पास कर रहे हैं वो कॉमर्स इन बी कॉम में होना चाहिए। उम्र की जो जो भाई एज लिमिट है उसमें आपको बता दें कि 18 से 30 साल तक का है। अगली जो पोस्ट है वो जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर की बात कर रहे हैं इसमें, जिसमें चार पोस्ट हैं। इसमें ज़रूरी है आपके क्वालिफिकेशन की master degree in Hindi English as compulsory subject in degree level ये होना चाहिए। उसके अलावा जो उम्र है बत्तीस साल मैक्सिमम होना चाहिए। मोर डिटेल यदि आप चाहते हैं तो रीड डीपली पढ़ सकते हैं, क्योंकि ये ट्रांसलेशन का जॉब है इसमें। और लीगल असिस्टेंट की बात करें तो जो नंबर ऑफ पोस्ट है वो एक है, जिसमें आपको ऑब्वियसली यदि लीगल असिस्टेंट खोज रहे हैं तो आपको इसमें लॉ से रिलेटेड आपके पास होना चाहिए सर्टिफिकेट, तो बैचलर डिग्री इन लॉ होना चाहिए। तीन साल का आपका पास जो केस हैंडलिंग का है वो एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। इसके अलावा जो मैं बता दूं एज जो लिमिट है वो तेईस से पैंतीस साल इसलिए रखा गया है कि लगभग तीन साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगली बात करें फ्रेंड स्टेनोग्राफर का है जो तेईस है पोस्ट नंबर ऑफ पोस्ट है। इसमें जो लगभग आप यदि ट्वेल्थ पास कर चुके हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। जो टाइपिंग का स्पीड है डिस्क्रिप्शन बोलते हैं वो ten metre at eighty word per minute होना चाहिए। और आपका ट्रांसक्रिप्शन है जो फिफ्टी एम टी एस होना इंग्लिश में है और thirty five M T S Hindi में होना चाहिए। उम्र की सीमा जो है एज लिमिट जिसे बोल रहे हैं हम अट्ठारह से तेईस सत्ताईस साल तक का उम्र का होना ज़रूरी है इसमें। अब बात करें फ्रेंड कंप्यूटर ऑपरेटर की, जो लगभग दो पोस्ट ही रखा गया इसमें है। इसमें बीटेक आपका या BE BCA BCA in computer science IT, यदि बीटेक आपने जो भी फील्ड में किया है तो कंप्यूटर साइंस या आईटी में आपका होना चाहिए ग्रेजुएशन। उम्र जो है आपका 18 से 30 साल तक अप्लाई कर सकते हैं इसमें। जो कैटरिंग सुपरवाइज़र हैं, जो कैटरिंग के बारे में आपको मालूम ही है, जो से जो होटल मैनेजमेंट या खाने पीने से रिलेटेड है, इसमें अठहत्तर पोस्ट रखा गया है, जिसमें आपका bachelor degree in hotel management होना चाहिए, certificate in category with ten years service in defence service होना चाहिए आपका। उसके अलावा जो उम्र है वो 35 साल तक मैक्सिमम रखा गया है इसमें। बात करें अगले पोस्ट की, जूनियर स्क्रिप्ट जो है सेक्रेटरीट असिस्टेंट है, एच क्यू आर एस जिसे बोलते हैं, जिसमें 21 पोस्ट रखा गया है, जिसमें आप टेंथ प्लस टू भी आप यदि पास कर चुके हैं इंटरमीडिएट तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन याद रहे typing speed 30 word per minute होना चाहिए इंग्लिश में और 25 वर्ड पर मिनट हिंदी में होना चाहिए। वहीं उम्र की बात करें तो 18 से 27 साल तक का उम्र आपका होना चाहिए, इसमें एज लिमिट रखा गया है।
उसके अलावा जो जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट है, जिसे जे एन वी जो कैडर बोलते हैं, वो 360 मतलब 360 पोस्ट रखे गए। बाकी जो Eligibility क्राइटेरिया है, जिसे एजुकेशनल है या एक्सपीरियंस है या उम्र है, एज है, वो यही सेम है इनके लिए भी। <clears throat> इलेक्ट्रिशियन कम जो प्लम्बर हैं उनको उनके लिए 128 पोस्ट रखा गया है, जिसमें क्लास टेन जो आप यदि पास कर चुके हैं, उसके अलावा आपके पास जो सर्टिफिकेट है वो इलेक्ट्रिशियन या वायरमैन प्लम्बरिंग का दो होना चाहिए आईटीआई में, उसके अलावा दो साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। तो उसके लिए कोई उम्र के भी जो है उसके अकॉर्डिंगली ही रखा गया है। तो एज लिमिट है वो चालीस अट्ठारह साल से लेके चालीस साल तक के सीमा के लोग अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट को। लैब अटेंडेंट का है, वहीं पे एक सौ इकसठ पोस्ट रखा गया है लैब अटेंडेंट का। क्लास टेंथ का जो है वो आप पास कर चुके हो, plus diploma in laboratory technique जो टेक्नीशियन है वो टेक्निक का है वो, या इंटरमीडिएट आपके पास होना चाहिए और साइंस का स्ट्रीम होना चाहिए, दोनों में से कोई एक है। उम्र है जो 18 से 30 साल तक का है तो आप अप्लाई कर सकते हैं इसमें। अब आपके अगले पोस्ट की बात करें फ्रेंड, जो मेस हेल्पर हैं उनके लिए 442 पोस्ट रखा गया है। इसमें सिर्फ और सिर्फ आपके पास जो टेंथ का सर्टिफिकेट है वो होना चाहिए और पाँच साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। इसके अलावा यदि एज की बात करें तो 18 से 23 साल तक का उम्र यदि आपके पास है, मतलब आप उसमें लिमिट में आते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। मल्टीटास्किंग स्टाफ है, एमटीएस जिसे बोलते हैं हम, उन्नीस पोस्ट है टोटल, जिसमें टेंथ क्लास आप पास कर चुके हो, बस इतना ही है एम एस एम टी एस के लिए। तो सबसे बेहतरीन यदि टेंथ जिन्होंने अभी बोर्ड दिया है और वो पास कर चुके हैं वो इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं एमटीएस के लिए। एज लिमिट है जो 18 से 23 साल तक का रखा गया है। अब अगली टॉपिक पे बात करें फ्रेंड की अप्लाई कैसे करेंगे, तो आप देख सकते हैं मैं स्क्रीन पे अभी दिखा रहा हूँ इसको। ये साइट है N V S dot N T A online dot in. यही मैं आपको अपने जो वीडियो का डिस्क्रिप्शन है उसमें मैं मेंशन कर दूंगा, आप डायरेक्ट वहाँ पे क्लिक करके इस पोर्टल पे आप आ सकते हैं। बात करें फ्रेंड, जब जैसे ही इस पोर्टल पे आप क्लिक करते हैं तो इस तरह का विंडो ओपन होकर के दिखता है, पेज ओपन हो जाता है, जिसमें आप अप्लाई करने के लिए ऑप्शन आता है कि online अप्लाई कैसे करेंगे। तो step to apply online, first है कि अप्लाई पहले रजिस्ट्रेशन करेंगे online, उसके बाद यदि online रजिस्ट्रेशन के बाद आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करेंगे, उसके बाद एग्जामिनेशन फ़ी पेमेंट करेंगे और ये आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो ये यदि आप रजिस्टर करना चाहते हैं तो ये यहाँ पे new register candidate register here लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। अदरवाइज यदि आपके पास ऑलरेडी है, लॉगिन कर रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं तो यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर, पासवर्ड डाल करके सिक्योरिटी पिन जो है वो, या जो ये दिखता है सिक्योरिटी पिन वो डाल करके सबमिट बटन पे क्लिक करके आगे प्रोसीड करते हैं। तो मैं रजिस्ट्रेशन पे पहले बात करूँगा कि यदि रजिस्ट्रेशन करना है तो वो आपको कैसे करना होता है। यहाँ पे क्लिक कर दें, उसके बाद सबसे जैसे क्लिक करते हैं तो ये इस तरह का कुछ जो डिक्लेरेशन है वो आपके सामने दिखता है कि आपको ईमेल आईडी डालने हैं, फ़ोटो आपको किस तरह का मेंटेन करना है, जब अपलोड करेंगे तो सिग्नेचर कैसे करना है, जो भी डॉक्यूमेंट फिलअप करेंगे वो आपके हो, मतलब जो एक है कि आप होशो हवास में कर रहे हैं सारी डिटेल। उसके बाद यहाँ पे आई जो चेक बॉक्स बना हुआ है इस पर क्लिक करें और सबमिट बटन पे क्लिक कर दें। तो जैसे ही इस पर सबमिट बटन पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये विंडो ओपन होकर के आ जाता है, जिसमें कुछ क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे मतलब कि जैसे कि I have a Aadhaar number and wish to create my login using Aadhaar number. तो मेरे पास आधार नंबर है और मैं आधार नंबर के तौर पे ही ये रजिस्ट्रेशन आगे करना चाहता हूँ। बहुत सारा क्वेश्चन है, मैं आधार नंबर पे ही लेता हूँ क्योंकि होता है कि जैसे मेरे पास डिजी लॉकर अकाउंट है और मैं उसी के थ्रू लॉगिन करना चाहता हूँ, या don't have a DigiLocker, मेरे पास डिजी लॉकर के अकाउंट नहीं है, मैं क्रिएट करना चाहता हूँ। तो बहुत सारा है, Bank account के थ्रू आप कर सकते हैं, academic bank of credit ID के थ्रू कर सकते हैं, पासबुक जो Passport है उसके थ्रू भी आप कर सकते हैं इसमें। ये इसीलिए मांगा जाता है फ्रेंड कि गवर्नमेंट ने पहले से आपको वेरीफाइड कर रखा है, जैसे कि आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ और उम्र। तो यदि मैं अभी फर्स्ट क्लिक करता हूँ कि I have a Aadhaar card और मैं आधार कार्ड से ही रजिस्टर करना आगे चाहता हूँ, तो जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये पोर्टल ओपन होकर के आ जाता है, पेज ओपन होकर के आ जाता है, जहाँ पे आपको बोला जाता है कि आप अपना आधार कार्ड नंबर डालें यहाँ पे और जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर दें। तो जैसे ही आधार नंबर मैं मेंशन करता हूँ और जनरेट ओटीपी पे क्लिक करता हूँ तो इस तरह का ऑप्शन आ जाता है, आपके मोबाइल नंबर पे सिक्स डिजिट का ओटीपी चला जाता है। वही ओटीपी आपको यहाँ पे डाल करके वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक करना होता है। जैसे वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो इस तरह का ऑटोमेटिक सारी डिटेल आपको दिखना चालू हो जाएगी, जैसे कि आपका नाम, आपके डेट ऑफ बर्थ और जेंडर, ये तीन चीज़ जो है वो आधार कार्ड से ऑटोमेटिक फेच हो जाता है, मतलब मैच हो करके update हो जाता है। जब आप थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखेंगे कि रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाता है, जिसमें आपको अपना नाम ऑटोमेटिक ये फील्ड दिखता है। उसके अलावा आपको फादर्स नेम जो फिलअप करना है खुद आपको अकॉर्डिंग टू आधार कार्ड या आप जो टेंथ सर्टिफिकेट है उसके अनुसार आपको वही जो मतलब इसीलिए बोला जाता है कि आपकी स्पेलिंग मिस्टेक नहीं हो। मदर्स नेम आपको वही फिलअप करना है। कैंडिडेट का जो डेट ऑफ बर्थ है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे दिख रहा है, इसमें जेंडर आपको दिख रहा है, इसमें कैटेगरी है। उसके बाद ये आपको are you ex serviceman, पहले से एक्स सर्विसमैन है कि नहीं, रेगुलरिटी ऑफ द एम्प्लॉय है कि नहीं रेगुलर। उसके अलावा आपको बता दूं ईमेल आईडी आपको यहाँ पूछा जाता है, कंफर्म ईमेल आईडी मांगा जाता है।
मोबाइल नंबर आपको सबमिट करना होता है। ज़रूरी नहीं कि आपको आधार कार्ड में दिया हो, लेकिन बेसिकली यदि आपके पास आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर दिया हुआ है वही मोबाइल नंबर आप यहाँ पे डालते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो और ईजीएस्ट वे होता है आपको आगे फिलअप करने में। उसके बाद अल्टरनेट कॉन्टैक्ट नंबर, आप कोई भी अल्टरनेट में कॉन्टैक्ट नंबर डाल सकते हैं, ये कंपलसरी नहीं है पर कि आपको डालना ही है, कोई भी नहीं भी डालेंगे तो ये कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ये स्टार जो बना हुआ है ना लास्ट में, ये होता स्टार यही रिप्रेजेंट करता है, यही बताता है कि आपको ये चीज़ फिलअप करना ही करना है, ये ब्लैंक नहीं छोड़ सकते हैं। तो आइडेंटिटी टाइप में होता है कि आपका जो आइडेंटिटी टाइप आपको यहाँ सेलेक्ट करना है, जैसे कि आधार कार्ड ही सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आइडेंटिफिकेशन नंबर, जैसे आधार कार्ड का नंबर यहाँ पे डालना पड़ेगा। और ये पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हैं कि नहीं, टाइप ऑफ डिसेबिलिटी क्या है, वेदर नीड स्क्रिप्ट रीडर ज़रूरी है कि नहीं आपको। उसके अलावा जब आप ये फिलअप कर देते हैं उसके बाद आपको यहाँ मांगा जाता है कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस है, वो आपको यहाँ पे फिलअप करना होता है, जैसे कि आपका घर, locality, country, state, district, pin code, इस तरह का डिटेल आपको मांगा जाता है। आप आधार कार्ड में जो डिटेल है वही फिलअप करें। उसके बाद आपको पहले तो कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस था, कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस वही होता है जो आप कहीं पे अभी परमानेंट नहीं रह रहे हैं, टेम्प्रोरी रह रहे हैं। और परमानेंट एड्रेस वही होता है जो आधार कार्ड में हमने मेंशन किया है, जो यहाँ पे आपका घर गांव है। तो यहाँ पे यदि आपको लगता है कि जो परमानेंट जो कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस है वही आपका परमानेंट एड्रेस है, तो आप यहाँ पे टिक मार्क करेंगे तो ऑटोमेटिक फील्ड हो जाएगा। यदि आपको लगता है कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों अलग है तो आपको यहाँ पे फिर से फिलअप करना होगा सारी डिटेल। इसके अलावा बात करें फ्रेंड कि अब यह है पास, पासवर्ड चूज़ करना होगा, जिसमें आपको ए टू जेड एक special character, caps lock on, on off और, और एक नंबर का होना ज़रूरी है, जिसमें सब कॉम्बिनेशन मिला करके आठ कैरेक्टर मिनिमम होना चाहिए, मैक्सिमम तेरह तक आप डाल सकते हैं इसमें। फिर कंफर्म पासवर्ड आपको यहाँ पे मेंशन करने पड़ेंगे, सिक्योरिटी ऑप्शन चूज़ करना पड़ेगा, जैसे कि what is your first school name, ये सब चीज़ होती है। इस तरह का सिक्योरिटी आंसर आपको यहाँ पे डालने पड़ेंगे जब सेलेक्ट करेंगे तो। उसके अलावा जब आप आते हैं सिक्योरिटी पिन शो पे, तो आपको यहाँ पे जो लिख रहा लिखा हुआ दिखता है वही आपको यहाँ पे डालने होंगे। उसके बाद I agree पे सम क्लिक करके इस पे सबमिट बटन पे क्लिक कर दें, मतलब सम ओके कर दें। तो जैसे ही करते हैं तो आपके पास ये सारा चीज़ ईमेल आईडी पे ओटीपी जाना, ये सारी डिटेल आपको दिख जाती है। उसको जैसे ही सबमिट आप बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके पास सामने पूरी तरह से एक New पेज ओपन हो जाता है, जहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे फॉलो करना है, जैसे कि apply for the post, personal detail, communication detail, qualification detail, experience, exam centre, documents detail, इस तरह की सारी जो प्रोसेस है वो फिलअप करनी पड़ेगी। यहाँ पे देख भी सकते हैं रजिस्ट्रेशन कंप्लीट दिख रहा है, लेकिन जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो इनकम्प्लीट दिख रहा है। तो यदि आपको प्रोसीड करना है तो वन बाय वन इस पर क्लिक करके फिलअप कर सकते हैं, अदरवाइज कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म जो लिखा हुआ है इस पर भी क्लिक करके आप वन बाय वन स्टेप को फॉलो कर सकते हैं। तो मैं यहीं पे क्लिक करता हूँ।
जैसे क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं आपने कौन से पोस्ट पे अप्लाई करने के चाहते हैं, एक से अधिक पे भी पोस्ट पे अप्लाई कर सकते हैं। टिक मार्क कोई भी सिलेक्ट करके आपको I agree पे क्लिक करना है। तो जैसे क्लिक करते हैं आपके पास फिर से नया ऑप्शन आ जाता है जिसमें आपको यहाँ पे क्वालिफिकेशन डिटेल मांगा जाता है। तो क्वालिफिकेशन जैसे कि आपने टेंथ का डिटेल है, ट्वेल्थ का डिटेल है, कौन से बोर्ड से पास किया, कौन से साल में पास किया और कितना क्या रोल नंबर था, कितना मार्क्स आपके पास आया। वो एड जैसे प्लस वाला बटन है, इससे आप ऐड कर भी सकते हैं, एक से दो से अधिक ज़्यादा आपका क्वालिफिकेशन है तो। I agree वाला बटन है यहाँ पे देख सकते हैं। I agree पे जो चेक बॉक्स बना हुआ है इस पर क्लिक करके आप सबमिट या नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर सकते हैं। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते हैं आपको यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर सेलेक्ट करने के लिए आएगा कि कौन सा सिटी कौन सा डिस्ट्रिक्ट में आप एग्जामिनेशन तीन चॉइस दिया जाता है, जो कि आप अपने नियरेस्ट में कोई भी तीन सेंटर को चूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा आपको बता दें कि जब आपको यहाँ पे दिया जाता है कि डॉक्यूमेंट डिटेल में, जहाँ पे आपको अपना फ़ोटो सबमिट करना होगा, जैसे पिक्चर जो होता है पासपोर्ट साइज जेपीजी और जेपीईजी फॉर्मेट में, मैं जो मिनिमम साइज है दस के बी का होना चाहिए और मैक्सिमम है जो दो सौ के बी किया आप सबमिट कर सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं फ़ोटो को। सिग्नेचर है, आपको यहाँ पे सिग्नेचर भी दिया जाता है कि जेपीजी में फॉर्मेट में सबमिट करना है, जिसकी मिनिमम लेंथ है आपको फोर के बी का आप सबमिट कर सकते हैं, मैक्सिमम तीस के बी का सबमिट कर सकते हैं। कैटेगरी सर्टिफिकेट है, कैटेगरी सर्टिफिकेट उनको ज़रूरत पड़ती है जिन्होंने सेलेक्ट किया है, जैसे कि S T S C O B C reservation category में जो आते हैं उनके लिए होता है कि उनको प्रूव करना होता है कि आप उस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं कि नहीं, तो उनके पास सर्टिफिकेट होता है, वही सर्टिफिकेट को अपलोड करना होता है। थंब का है जो कि आप कोई भी थंब को, जैसे ब्लू जो है बेसिकली लोग लेफ्ट जो होता है थंब उसको यूटिलाइज यूज करते हैं ये इम्प्रेशन करने के लिए। थंब इम्प्रेशन कोई वाइट पेपर लेकर के उसको इंक में डुबो करके थोड़ा फिंगर को ज़्यादा नहीं, जैसे कि आप बैंकों में देखते होंगे, उस पैड पे आपको प्रेस करके और वाइट पेपर पे ना एक इसको थंब को प्रेस करना होता है और उसका फ़ोटो आपको अपलोड करना है, जिसका साइज दस के बी पी एस रखा गया, सॉरी दस के बी रखा गया है और मैक्सिमम जो है वो टू हंड्रेड के बी का रखा गया है। जैसे ब्राउज पे क्लिक करके फाइल को चूज़ करें और अपलोड कर दें। उसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक जैसे क्लिक करते हैं तो आपके पास जो ऑप्शन आ जाता है पेमेंट वाला ऑप्शन आ जाता है, जिसमें आपका नाम, एप्लीकेशन नंबर और अमाउंट दिखता है इसमें। तो जैसे ही ये आपको यदि वेरीफाइड देख लेते हैं कि ये सही है, पे नाउ बटन पे क्लिक कर दें। जैसे पे नाउ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी सारा डिटेल आपको दिखना चालू हो जाएगा। उसके बाद आपको सबसे पे नाउ पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आप देखेंगे कि जो सबसे लास्ट में है वो आपको दिखेगा कि पेमेंट आप कैसे करेंगे। जैसे कि पेमेंट आप क्रेडिट कार्ड से, डेबिट कार्ड से, नेट बैंकिंग से, यूपीआई से, तो यूपीआई से करेंगे तो यहाँ पे क्यूआर कोड भी ऑटोमेटिक आपको दिख जाएगा ऑप्शन क्यूआर कोड वाला, जहाँ पे आप क्यूआर कोड पे क्लिक करते हैं क्यूआर कोड यहाँ दिख जाता है, उसको स्कैन करके आप पेमेंट कर देंगे तो ऑटोमेटिक ये पेमेंट डन हो जाएगा। आपके पास कंफर्मेशन आ जाएगा कि आपका पेमेंट हो चुका है और पूरी तरह से आप कंप्लीट फॉर्म सबमिट करते हैं। तो जो भी स्टेप पूरा करेंगे, जैसे रजिस्ट्रेशन आपने सबमिट किया तो भी, या आपने फॉर्म सबमिट किया तो भी, उसके बाद भी ये सारी update जब भी आप update करेंगे कोई भी डिटेल आपके मेल पे, मोबाइल नंबर पे कंफर्मेशन इस तरह का आना चालू हो जाएगा।